नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। जो आज काम अरविंद केजरीवाल ने किया, वही अगर पांच महीने बाद जब मार्च में इनकी गिरफ्तारी हुई थी उस वक्त अगर ये काम करते तो मान मर्यादा इज्जत सब बचा रहता। लेकिन आज आधिकारिक रूप से इस्तीफा तो दे दिया है अरविंद केजरीवाल ने, लेकिन इस्तीफा तो दिया लेकिन पूरी फजीहत भी हुई और लोगों ने यही कहा कि मजबूरी थी अरविंद केजरीवाल का इस्तीफा देना। अगर सुप्रीम कोर्ट इनके अधिकार को नहीं छीनते, सीएम ऑफिस से जाने से नहीं रोकते, फाइलों पे साइन करने से नहीं रोकते, तो ये अभी भी सीएम के पद पे ढीठ की तरह बैठे रहते। दोस्तों, बताएंगे इस वीडियो में कि जब आधिकारिक रूप से इस्तीफा दे दिया, एलजी को दे दिया इस्तीफा पत्र अरविंद केजरीवाल ने, वो फोटो भी आई है, दिखाऊंगा आपको। तो अब नियम क्या कहते हैं, जो शीश महल अरबों रुपए की जो संपत्ति उसमें रिनोवेशन के नाम पे जो लगाया गया, क्या वो सब छिन जाएगा? जो शीश महल इतने दिनों से लोगों की नजरों से छुपा था वो सारा भेद सामने आ जाएगा? बताएंगे इस वीडियो में दोस्तों। लेकिन उससे पहले आपको यह बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट दिया था दोस्तों, और स्टेटमेंट क्या दिया था, बयान क्या दिया था, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को कहा था कि शराब घोटाले मामले में आप कह रहे हैं इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को कि आम आदमी पार्टी लाभान्वित है, शराब घोटाले के पैसे से आम आदमी पार्टी ने उससे लाभ कमाया है, अरविंद केजरीवाल ने लाभ पाया है। तो फिर हाईकोर्ट ने भी यह स्टेटमेंट दिया था, जब आम आदमी पार्टी को शराब घोटाले के पैसे से लाभ हुआ तो जितनी भी संपत्ति, जितने भी इर्द गिर्द जो भी पैसे लगे, जो भी इन्होंने बनाया, सारे संपत्ति को जब्त कीजिए। इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट उस पर अब अग्रसर हो चुकी है, पहली चीज, और इसमें एक्शन भी शुरू है। शीश महल मामले में अजय माकन कांग्रेस नेता ने यह स्टेटमेंट दिया था कि 103 करोड़ रुपए की लागत की ये शीश महल है, ये सीएम आवास है, ये बंगला है, अपने सुख सुविधा के लिए इन्होंने बनाया है। हो सकता है इसमें भी भ्रष्टाचार हुआ होगा। एलजी वीके सक्सेना जी ने सीबीआई जांच की मांग करी थी और उसमें जांच चल रहे हैं। अब आधिकारिक रूप से जब सीएम बन चुकी हैं आतिशी मार्लेना, तो नियम यह कहता है दोस्तों कि 14 दिन के बाद अरविंद केजरीवाल का जो सीएम आवास है वो खाली करना पड़ेगा और सीएम आवास के अंदर एजेंसी जाएगी और जो भी रिनोवेशन के नाम पे इलीगल तरीके से जो भी बनाए गए हैं जो भी पैसे लगाए गए हैं उसका सारा डिटेल मांगा जाएगा और उस पर जांच बैठेगी कि आखिर करोड़ों रुपए के मार्बल, जो पर्दे हैं, ये तमाम चीजों का खुलासा होगा। यानी अब एजेंसी भी एक्टिव है, एजेंसी इनकी जितनी संपत्ति है उस पर भी नजर बनाई हुई है। यानी चारों तरफ से अरविंद केजरीवाल के लिए बहुत बड़ी मुसीबत है। एक तो इनसे आधिकारिक रूप से इनके अधिकार छीन लिए गए, दूसरी चीज कि अगर इन्होंने अवैध तरीके से जो भी संपत्ति इकट्ठी करी है उस पर जांच होगी, सीएम आवास खाली करना पड़ेगा। मतलब चारों तरफ से देखिए नाराजगी, मायूसी और असफलताएं दिख रही हैं। आज सीएम बनाया गया आतिशी मार्लेना को, लेकिन किसके कहने पे बनाया गया यह भी आगे खुलासा करेंगे। लेकिन आतिशी मार्लेना क्या स्टेटमेंट दे रही हैं, पहले वो स्टेटमेंट देखिए, फिर उसके बाद बड़ी खबर बताते हैं।
मेरा अपने सभी कार्यकर्ताओं से, सभी विधायक साथियों से, दिल्ली के लोगों से बस एक ही अनुरोध है, आप में से कोई मुझे बधाई मत दीजिएगा, आप में से कोई मुझे माला मत पहनाइएगा, क्योंकि मेरे लिए और मुझे लगता है सभी दिल्ली वालों के लिए ये एक बहुत दुख की घड़ी है कि दिल्ली के चहेते मुख्यमंत्री को आज ने आज इस्तीफा दिया है। मैं एक बार फिर अरविंद केजरीवाल जी का धन्यवाद करती हूँ जो उन्होंने मुझ पर भरोसा दिलाया, मुझे मुझ पर भरोसा दिखाया है। और मैं दिल्ली के लोगों की तरफ से फिर से एक बार ये कहूँगी कि वो जल्द ही आने वाले चुनाव के बाद अरविंद केजरीवाल जी को अपना मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं। धन्यवाद।
आतिशी मार्लेना ये स्टेटमेंट खुद दे रही हैं और कह रही हैं, अपील कर रही हैं कि दिल्ली के लोगों से, अपने कार्यकर्ताओं से अपील कर रही हूं कि मुझे माला मत पहनाइएगा, मुझे बधाई मत दीजिएगा। आतिशी मार्लेना को यह पता है कि अगर मैं ज्यादा खुश होंगी, ज्यादा तेवर दिखाऊंगी तो लोग यही कहेंगे कि देखो इसे सीएम बनना था इसीलिए ये इतना खुश हो रही है, इतना पैतरेबाजी कर रही है। पहली चीज। दूसरी चीज यह भी हो सकता है कि आतिशी मार्लेना इसलिए यह स्टेटमेंट दे रही हैं, अपने कार्यकर्ताओं से और दिल्ली के लोगों से अपील कर रही हैं कि मुझे बधाई मत दीजिएगा, माला मत पहनाइएगा, क्योंकि आतिशी मार्लेना को पता है कि दिल्ली की जनता मुझे एक्सेप्ट नहीं कर रही है, तो ऐसे भी दिल्ली की जनता बधाई देने से रही। आतिशी मार्लेना को यह पता है कि कार्यकर्ता मुझे माला पहनाने आएंगे नहीं, क्योंकि एक नाराजगी चल रही है, पार्टी में एक अलग तरह का माहौल चल रहा है पहले से ही, तो इसीलिए हो सकता है आतिशी मार्लेना ये स्टेटमेंट दिया होगा। अब देखिए दो फोटो काफी तेजी से वायरल हो रहा है दोस्तों। तिहाड़ जेल से आने के बाद लेटेस्ट फोटो वायरल हो रही है एलजी वीके सक्सेना के साथ अरविंद केजरीवाल।
पहले तो ये फोटो देखिए, कहीं से भी आतिशी मार्लेना के चेहरे पे ये अफसोस दिख रहा है कि वो दिल्ली की सीएम बन गई है। आतिशी ने और दिल्ली में सरकार बनाने का दावा भी पेश कर दिया है दोस्तों, ये भी बड़ी खबर है। बेचारे और लाचार की भांति अरविंद केजरीवाल साइड में खड़े हैं और किस तरीके से एलजी वीके सक्सेना आतिशी मार्लेना को बुके देकर के उन्हें बधाई दे रहे हैं। अब एलजी वीके सक्सेना का स्टेटमेंट यह भी आता है कि विधायकों ने ही चुना होगा आतिशी मार्लेना को मुख्यमंत्री, इसलिए मुझे कोई आपत्ति नहीं है। आगे यह भी फोटो काफी तेजी से वायरल हो रही है दोस्तों, क्योंकि बहुत दिनों बाद अरविंद केजरीवाल साथ में दिखे एलजी वीके सक्सेना के और अपने दुख मायूसी को अपने चेहरे से किस तरीके से छुपाने की कोशिश कर रहे हैं अरविंद केजरीवाल, इस्तीफा पत्र देते हुए ये फोटो बहुत तेजी से वायरल हो रही है। अगर इस्तीफा जेल जाते ही दे देते अरविंद केजरीवाल तो इतना बखेरा नहीं शुरू होता, चारों तरफ जो बदनामी हुई, बेइज्जती हुआ, ये ना होता, दिल्ली की जनता जो गालियाँ दे रही थी वो नहीं होता। अब देखिए दोस्तों, बड़ी और ब्रेकिंग खबर यह है कि यहाँ पे बीजेपी के बड़े नेता वीरेंद्र सचदेवा जी का बहुत बड़ा स्टेटमेंट आ गया है। वीरेंद्र सचदेवा जी ने बहुत ही बड़ा खुलासा कर दिया दोस्तों। यहाँ पर देखिए, वीरेंद्र सचदेवा जी ने साफ तौर पे यह कहा कि केजरीवाल ने मजबूरी में आतिशी को मुख्यमंत्री बनाया है, क्योंकि वे चाह करके भी अपनी मनमर्जी मुख्यमंत्री नहीं बनवा सके, क्योंकि मनीष सिसोदिया के दबाव में आतिशी को मुख्यमंत्री बनाया है। यह बड़ा खुलासा वीरेंद्र सचदेवा जी ने कर दिया दोस्तों। यानी मनीष सिसोदिया के करीबी हैं आतिशी मार्लेना, और मनीष सिसोदिया के कहने पे ही क्यों आतिशी मार्लेना को सीएम बनाया गया, यह सबसे बड़ा सवाल है। महिला सशक्तिकरण की बात करने वाले, महिला शक्ति की बात करने वाले, आज इनकी पोल पट्टी स्वाति मालीवाल ने पूरी तरीके से खोल करके रख दी है। वो वीडियो भी दिखाएँगे, लेकिन आतिशी मार्लेना जैसे मुख्यमंत्री बनती हैं, अब एक और बवाल और बखेड़ा शुरू हो जाता है। देखिए जरा इस वीडियो में।
We are unhappy that Afzal has been made, in our political understanding, the scapegoat. We are unhappy that Afzal has been made, in our political understanding, the scapegoat.
Afzal Guru एक आतंकवादी को डिफेंड करती हुई आतिशी मार्लेना के माता-पिता ने एक दया याचिका, मर्सी पिटीशन राष्ट्रपति को दिया था। बहुत दया आ रही थी कि उनकी सजा को छोड़ दीजिए, उनको कम कर दीजिए। तो इसीलिए बीजेपी ने यह आरोप लगाया कि दिल्ली में एक ऐसा मुख्यमंत्री बनाया गया है आतिशी मार्लेना को जिसके माता-पिता आतंकवादी को डिफेंड कर रहे थे। तो दिल्ली की जनता के लिए एक बहुत बड़ा खतरे का वक्त है ये। सुरक्षा के मामले में अगर देखा जाए तो एक ऐसा सीएम दिल्ली का बना जो कि उनके माता-पिता एक आतंकवादी को बचा रही थी। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आतिशी मार्लेना के ऊपर जो आरोप लगे और किस तरीके से स्वाति मालीवाल के ऊपर आरोप लगाती हैं, जब स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट होती है, पीए विभव कुमार उनके साथ बदतमीजी करते हैं, तो ये स्वाति मालीवाल ने ही ये आरोप लगाया था कि जो है मुझे बदनाम कर रही हैं आतिशी मार्लेना। और आतिशी मार्लेना ये आरोप लगाती हैं कि स्वाति मालीवाल जो है वो झूठ बोल रही हैं, उनके साथ कोई मारपीट नहीं हुई है। लेकिन आज जब मुख्यमंत्री बनती हैं आतिशी मार्लेना तो स्वाति मालीवाल का एक स्टेटमेंट आता है, जरा देखिए।
आज दिल्ली के लिए एक बहुत दुखद दिन है। आज दिल्ली की मुख्यमंत्री एक ऐसी महिला आतिशी मार्लेना जी बनने जा रही हैं जिनके अपने परिवार ने आतंकवादी अफजल गुरु को फांसी की सजा से बचाने के लिए एक लंबी लड़ाई लड़ी। उनके अपने माता-पिता ने कई बार राष्ट्रपति जी को मर्सी पिटिशंस, दया याचिकाएं भेजी कि अफजल गुरु को फांसी ना हो, कि अफजल गुरु निर्दोष हैं, कि अफजल गुरु सिर्फ एक राजनीतिक साजिश का शिकार बन गए। ये कितनी गलत बात है। आज आतिशी मार्लेना जी मुख्यमंत्री बनेंगी, लेकिन हम सब जानते हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ एक डमी सीएम, एक कठपुतली मुख्यमंत्री बनेंगी। लेकिन फिर भी ये मुद्दा बहुत बड़ा है क्योंकि वो मुख्यमंत्री बनेंगी और ये मुद्दा सीधे सीधे दिल्ली और देश की सुरक्षा से जुड़ा हुआ है। भगवान बचाए दिल्ली वासियों को ऐसे मुख्यमंत्रियों से।
तो स्वाति मालीवाल ने पूरी तरीके से मुद्दा उठा दिया है कि आम आदमी पार्टी ने कैसे बिना सोचे समझे लोगों को मुख्यमंत्री बना दिया और ऐसे लोगों को मुख्यमंत्री बनाया जिसके माता-पिता आतंकवादी के लिए दया याचिका राष्ट्रपति को दे रहे हैं। और आगे स्वाति मालीवाल यह भी कहती हैं कि भगवान बचाए दिल्ली वासियों को ऐसे मुख्यमंत्री से। ये एक बहुत बड़ा तंज था दोस्तों स्वाति मालीवाल की तरफ से आतिशी मार्लेना पे। अब यहां पे खुद आतिशी मार्लेना स्टेटमेंट दे रही हैं कि मैं केजरीवाल जी के मार्गदर्शन पर चलूंगी। तो क्या हुआ, जब स्वाति मालीवाल यह स्टेटमेंट दे दी कि डमी सीएम हैं आप, कठपुतली हैं अरविंद केजरीवाल की, तो क्या गलत बोल दिया? बीजेपी ने भी ये बयान दिया कि ये कठपुतली है सीएम का, अरविंद केजरीवाल का, आतिशी मार्लेना, बस नाम के लिए आप एक सीएम है। तो डमी सीएम कह दिया, इसके लिए स्वाति मालीवाल से कहा कि आप इस्तीफा दे दीजिए। तो ये पूरा जो बवाल खड़ा हुआ है, बखेड़ा शुरू हुआ है, ये आतिशी मार्लेना का भी ज्यादा दिन तक सफर चलने वाला नहीं है, यही दिख रहा है। हालांकि आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पे अपने विचार व्यक्त कीजिएगा और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. जय हिंद, सत्यमेव जयते।